नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका वापस हमारे चैनल पर। चलिए तो हम कंटिन्यू करते हैं अपनी सीरीज़ bowel nosodes. तो bowel nosodes के बारे में अभी हम पहले एक क्विक रिव्यू कर लेते हैं। जैसे हम जानते हैं bowel nosodes का हिस्ट्री और introduction, इसे पहली बार इंट्रोड्यूस किया था डॉक्टर एडवर्ड बैच ने 1928 में। वो एक फिजिशियन असिस्टेंट बैक्टीरियोलॉजिस्ट थे यूनिवर्सिटी कॉलेज हॉस्पिटल लंदन 1913 में। फिर उसके बाद उन्होंने रॉयल लंदन या लंदन होम्योपैथिक हॉस्पिटल जो लंदन में है मार्च 1919 में ज्वाइन किया था at the post of pathologist and bacteriologist. उनके दिमाग में ये आइडिया आया कि क्यों ना gut bacteria या जो उसके गट ऑर्गेनिजम्स होते हैं उन्हीं से हम कोई ना कोई मेडिसिन प्रोक्योर करें। फिर उन्हें वहाँ पर ऑर्गेनॉन ऑफ मेडिसिन की बुक मिली। उन्होंने वहाँ पर non lactose fermenting gram negative coli typhoid group के bacteria को पोटेंटाइज करके होम्योपैथिक मेडिसिन्स बनाई और उनको पेशेंट्स को एडमिनिस्टर की। उनके कुछ वर्क्स के बारे में जानते हैं। 1926 में उन्होंने डॉक्टर सी ई व्हीलर के साथ क्रॉनिक डिजीज़ और वर्किंग हाइपोथेसिस पे काम किया था। 1927 में उन्होंने दूसरा वर्क लिखा अपना the problem of chronic disease. तो फिर उन्होंने नेक्स्ट दिया bowel nosodes के बारे में, जो कि इंटरनेशनल होम्योपैथिक कांग्रेस ग्लासगो में एक सेशन के दौरान उन्होंने बताया। 1930 में डॉक्टर बैच की डेथ हो गई थी। उससे पहले 1928 में वो इसे इंट्रोड्यूस कर चुके थे। फिर 1949 में डॉक्टर पैटरसन ने bowel nosodes के बारे में एक मीटिंग में बताया international homeopathic league council Lyons में जो कि हुई थी। वहाँ पर उन्होंने एक पूरी अमेंडेड लिस्ट अमेंडमेंट लिस्ट दी थी, जिसमें उन्होंने नंबर ऑफ नोजोड्स के बारे में बताया था और ये बताया कि कौन सा नोजोड्स हमारी डेली पॉलीक्रेस्ट रेमेडीज़ के इक्वल है। नेक्स्ट, ये एक ना कुछ नाम है हमारे bowel nosodes के: प्रोटियस साइकोटिको, dysentery, Morgan, faecalis alcaligenes, coli mutabile, Gartner और बैसिलस नंबर सेवन। चलिए अब हम डिस्कस करते हैं इन्हीं मेडिसिन्स को एक एक करके। तो आज हमारी पहली मेडिसिन है मॉर्गन गार्टनर। मॉर्गन गार्टनर, इसमें दो मेडिसिन आती है, एक है मॉर्गन गार्टनर और एक है मॉर्गन प्योर। तो आज हम जानते हैं मॉर्गन गार्टनर और प्योर दोनों के बारे में। इन दोनों का की नोट है कंजेशन। कंजेशन का मतलब क्या होता है? कंजेशन एक बहुत ही बड़ा रूब्रिक है। हम लोग कंजेशन सोचते हैं कि बेलेडोना कंजेशन मतलब हर चीज़ जहाँ पे लाल दिख रही है, लालिमा दिख रही है, वो कंजेशन है। और नहीं, कंजेशन का मतलब होता है एक ही ऑर्गन में या एक ही बॉडी पार्ट में एक ही टाइम पर एक से अधिक कंप्लेंट्स अगर आ रही हैं तो उसे कंजेशन में डिफाइन करते हैं। तो अब आपको पता चल गया होगा कि रूब्रिक कंजेशन का मतलब क्या होता है। इसका जो कॉन्स्टिट्यूशन होता है वो फ्लोरिड होता है। फ्लोरिड कॉन्स्टिट्यूशन क्या होता है? तीन टाइप के कॉन्स्टिट्यूशन होते हैं, कार्बोनिक, फॉस्फोरिक और फ्लोरिक। तो कार्बोनिक हमारा सोरिक माइजम पर है, फॉस्फोरिक हमारा साइकोटिक या ट्यूबरकुलर माइजम पर है और फ्लोरिक हमारा सिफिलिटिक माइजम पे है। जो सिफिलिटिक माइजम की डिजीज़ होती है वो हमारे इलास्टिक टिश्यूज़ को इफ़ेक्ट करती हैं। तो अब आपको पता है जब भी हम फ्लोरिड कॉन्स्टिट्यूशन या फ्लोरिक कॉन्स्टिट्यूशन की बात करेंगे तो इसका मतलब है कि हमारे इलास्टिक टिश्यूज़ यानी कि हमारे स्केलेटल सिस्टम इस पे इफ़ेक्ट करेगा। तो अब आपको समझ आया कि जितनी भी हमारी बॉवल नोजोड्स है वो हमारे गट गट से होते हुए हमारी स्केलेटल टिश्यू या इलास्टिक टिश्यूज़ पे वर्क, तो स्केलेटल टिश्यूज़ में हमारी मसल्स और बोन्स दोनों आ जाती हैं। तो अब हम नेक्स्ट जानते हैं इसके बारे में सब टाइप्स जो कि मॉर्गन गार्टनर और मॉर्गन प्योर है। चलिए अब पढ़ते हैं हम लोग इसके मेंटल जनरल्स। इसका जो पेशेंट होता है वो इरिटेबल होता है, क्विक टेम्पर्ड होता है, डिप्रेस्ड, जेलस, सुसाइडल टेंडेंसीज होती है और इसके अंदर फियर होता है क्राउड का, एक्साइटमेंट, कंपनी, नर्वस ब्रेकडाउन और क्लॉस्ट्रोफोबिया। क्लॉस्ट्रोफोबिया क्या होता है कि एक छोटी स्पेस या बंद कमरे में घुटन महसूस होना और डर लगना या जी घबराना। अब जानते हैं इसके फिजिकल जनरल्स। हमारा इसमें जो हेड होता है, हमारे पेशेंट को ना कंजेस्टिव हेडेक होता है, मतलब सर दर्द होगा, उसी के साथ कॉज उसके आँख में भी दर्द हो या उसके साथ साथ सर दर्द के साथ ऐसा लगेगा उसके बाल टूट रहे हैं, इस तरह से। उसमें कैंसर भी पाया जाता है, इसको एपिथेलियोमा होता है फोरहेड का। फिर हम जानते हैं इसका फेस, इसका फेस कैसा दिखता है, अडीमेटस। अडीमेटस मतलब सूजा हुआ या एकदम पफी फेस है, हर्पेटिक इरप्शंस मिलेंगे। इसको गर्म टेम्परेचर में या थंडर वेदर में या जैसे बिजली चमक रही है तब इसको दिक्कत होती है। अगर ये ट्रैवल करता है किसी बस से या ट्रेन से या ऊंची हाइट पर जाता है तब भी इसे दिक्कत होती है। इसकी आंखों में भी हमें हर जगह कंजेशन, अब देखिए कंजेशन होगा तो फिर हमें क्या, उसमें हमें स्वेलिंग भी मिलेगी, पेन भी मिलेगा, रेडनेस भी मिलेगी, ठीक है। तो ये क्या हो गया, more than one complaints occupy a single part और single organ at a time, ठीक है। तो आंखों में ऐसी कंडीशंस मिलेगी जैसे ब्लेफराइटिस है, अल्सर्स है, ओबेसिटीज़ है, ईयर्स में otitis, mastoiditis, ringing in ears, ऐसी चीज़ें मिलेंगी। फिर है नोज़, नोज़ में हमें क्या मिलेगा, नेज़ल कटार, पोस्ट नेज़ल कटार और ड्राई कटार। माउथ का टेस्ट कैसा होगा, बिटर होगा, बैड टेस्ट होगा, इन्फ्लेम्ड होंगे गम्स उसके, एंगुलर फिशर्स मिलेंगे, पायरिया मिलेगा। थ्रोट में क्या मिलेगा, recurrent tonsillitis, oedematous uvula. Appetite, इसे क्या चीज़ें पसंद है, इसको स्वीट, सॉल्ट, हॉट फूड ऐसी चीज़ें पसंद है। और इसकी डिज़ायर और क्या है, इन सभी चीज़ों से इसको एवर्जन भी होगा और कुछ चीज़ें हैं कि उसे एवर्जन भी करेगा तब भी वो खाएगा, वो है फैटी फूड, एग्स और मीट। फिर आता है उसको स्टमक। अब इसको हर समय गैस बनती रहती है, सारे इरेक्टेशन यानी खट्टी डकारें आएंगी, बिलियस अटैक्स होंगे मेनोपॉजल वुमेन में। फिर उसके बाद आता है एब्डोमेन। एब्डोमेन में भी कंजेशन मिलेगा। अब इसको पेन मिलेगा, इसको हो सकता है हाइपोकॉन्ड्रियम में प्ले पेन मिले, शोल्डर ब्लेड्स में प्ले पेन मिले, जो कि पेन इसके एक्सटेंडेड होते हैं। नेक्स्ट हम जानते हैं यूरिन के बारे में। इसका यूरिन में क्या होगा, इसको रीनल कोलिक होंगे, रीनल स्टोन्स होंगे, नेफ्राइटिस, सिस्ट और ऐसी ऐसी बहुत है। इसके यूरिनरी ब्लैडर में स्वेलिंग मिलेगी, ऐसी चीज़ें मिलेंगी। जेनिटीलिया में फीमेल्स में उसमें डिसमेनोरिया मिलेगा। निपल्स कैसे होंगे, what like होंगे। इसको बहुत ही ज़्यादा खुजली होगी वल्वे में। ल्यूकोरिया इसका होगा हैवी ब्राउन बैड ऑर्डर और करोजिव। इसे इसी टाइम पे हो सकता है इसे मेंसेस के दौरान ही इसे हेडेक भी मिले और ओवेरियन पेन भी मिले, मतलब एक साथ कई जगह से दिक्कतें आएंगी। चेस्ट में इसे सांस लेने में भी दिक्कत मिलेगी, पेक्टोरल पेन्स भी मिलेंगे। रेस्पिरेशन में इसे कंजेशन होता है लंग्स में, ब्रोंकियल निमोनिया मिलेगा बच्चों में। तो जब सांस लेगा तब भी इसे दिक्कत होगी, खांसेगा तो भी दिक्कत होगी, गले में खुजली भी होगी, दर्द भी होगा, लेटने में उसको और दिक्कत बढ़ जाएगी। सर्कुलेशन, उसको ऐसा लगेगा कि उस जब वो सांस ले रहा है या जो ब्लड फ्लो हो रहा है उससे उसके कार्डियक एरिया में डिस्कम्फर्ट मिलेगा। और क्या मिल सकता है, वेरिकोसिटी मिल सकती है। फाइब्रस टिश्यूज़, अब इसको क्या है, रूमेटिज्म इसकी मेन थीम आ जाती है। अब क्या होगा, जितने भी इसके एक्सट्रीमिटीज़ हैं, बैक है, टॉर्सो है, तो हर जगह ऐसे लगेगा कि स्टिफनेस आ गई है, ये कुछ काम नहीं कर पा रहा। स्किन में भी इसे कंजेशन मिलेगा, जैसे कि स्किन कंप्लेंट लाइक सोरियासिस, और इसको कॉन्टैक्ट एलर्जी मिलेगी जैसे कि मेटल एटल के कॉन्टैक्ट से होती है। इसको नींद भी कम आएगा करेगी और नींद आएगी पर सो नहीं पाएगा। नेक्स्ट हम जानते हैं मॉर्गन प्योर के बारे में। मॉर्गन प्योर कैसा दिखता है, फ्लोरिड यानी वही सिफिलिटिक कॉन्स्टिट्यूशन टाइप मिलेगा जिसको इलास्टिक टिश्यूज़ में कंप्लेन होंगी। या तो ये पेल होगा या थोड़ा सा डार्क या फेयर भी हो सकता है। अगेन इसका कंजेशन होता है, कीनोट इसका कंजेशन है। ये भी मॉर्गन गार्टनर का एक सब टाइप है, पर अगर देखा जाए तो Morgan Gärtner is more on the skeletal system, और जो मॉर्गन प्योर है ये मोर है हमारा स्किन कंप्लेंट्स पर, ठीक है। इसके हर जगह पे और क्या है, इसकी कोई भी जो दिक्कत आएगी स्किन और गैस्ट्रिक, मतलब इसका पेट ख़राब है तो इसकी स्किन कंप्लेंट्स बढ़ेंगी, और मॉर्गन गार्टनर में पेट ख़राब है तो उसकी रूमेटिक कंप्लेंट्स बढ़ेंगी।
और इसका एक छोटा सा मेंटल जनरल्स जानते हैं, वो डिप्रेस था ये एक्टिव रहेगा, वो नर्वस था ये टेंस रहेगा, ठीक है, इरिटेबल दोनों रहेंगे, दोनों के अंदर फियर है क्राउड का, पर इसको किसी दूसरी अनजान चीज़ों का या लोगों के अनजान बातों का इसे डर रहता है, उसे हर समय यही डर रहता है कि कहीं इसकी हेल्थ ना ख़राब हो जाए। जबकि उसको हम जानते हैं कि उसको किन चीज़ों का डर था, वो था एक्साइटमेंट, ट्रैवलिंग और ऊंची जगहों से। चलिए दोस्तों, आज की का टॉपिक यहीं पर समाप्त करते हैं। नेक्स्ट हम लोग आगे और रेमेडीज़ डिस्कस करेंगे। फ़िलहाल के लिए इतना ही। तब तक मेरी वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कीजिए और नोट्स पाने के लिए आप मुझे डीएम कर सकते हैं। Thank you.